Bollywood अपने गानों और रोमांटिक मूवीज के अलावा कॉमेडी मूवीज के लिए भी जाना जाता है। कितनी ही कॉमेडी मूवीज लोगों के दिलों में घर कर गई हैं और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ ऐसी ही मूवीज जो ओरिजिनल है ही नहीं। जी हाँ, वो कॉमेडी मूवीज जो साउथ इंडस्ट्री से की गई हैं Copy. biwi no 1। biwi no 1 1999 की सबसे अच्छी कॉमेडी फिल्म थी। इस फिल्म की कहानी एक हस्बैंड और वाइफ के इर्द गिर्द घूमती है, जिसमें प्रेम यानी सलमान खान का होता है एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, जिसका पता प्रेम की पत्नी को लग जाता है। ये पूरी कहानी कॉमेडी अंदाज में दर्शाई गई है और फिल्म के साथ-साथ इसके गाने भी सुपर हिट रहे थे। लेकिन आपको जानकर काफी हैरानी होगी कि ये फिल्म तमिल मूवी साथी लीलावती से कॉपी की गई है।
பாட்டி, அடி, இந்த பழனியா? ஏய், யாரு பாரு, அதையும் கலத்தி போட்டியா?
இங்க இருக்குப்பா.
ஓ, இங்க வச்சிருக்கிறியா? ம். யாரா? ம்.
hulchul. hulchul कॉमेडी से भरपूर एक मसाला फिल्म है जो आई थी 2004 में। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है प्रिया दर्शन ने, जिसके लीड रोल में थे अक्षय खन्ना, करीना कपूर, अरशद वारसी, सुनील शेट्टी, परेश रावल और ऐसे ही कुछ कलाकार। मात्र 10 करोड़ में बनी इस फिल्म ने 60 करोड़ की कमाई की थी, लेकिन ये फिल्म भी रीमेक थी 1991 में आई मलयालम फिल्म गॉडफादर की।
ഇത് വീശി കെടുത്തു നീ ആദ്യം. എടാ, നിന്റെയൊക്കെ അച്ഛൻ മരിക്കണവരെ അഞ്ഞൂറാനോട് തോറ്റിട്ടില്ല. തോക്കാൻ ഞാൻ സമ്മതിച്ചിട്ടില്ല.
मेरे बाप पहले आप। मेरे बाप पहले आप 2008 में आई एक सुपर हिट कॉमेडी फिल्म थी, जिसे डायरेक्ट किया था प्रिया दर्शन ने और इस फिल्म के लीड रोल में थे अक्षय खन्ना, जेनेलिया डिसूजा, परेश रावल, ओमपुरी। इस फिल्म की कहानी इंस्पायर्ड थी 2001 में आई मलयालम फिल्म इष्टम से।
എന്താ?
ചെന്തക.
ഓക്കേ.
chachi 420। मूवी chachi 420 को कौन भूल सकता है। इस फिल्म को kamal hasan ने ही डायरेक्ट किया था, जिसमें kamal hasan की एक्टिंग ने मूवी को ऊंचाइयों तक पहुंचा दिया था। kamal hasan के अलावा इस फिल्म में तब्बू, अमरीश पुरी, ओम पुरी और परेश रावल लीड रोल में थे। इस फिल्म को खुद kamal hasan ने अपनी तमिल फिल्म एवई सन्मुखी से कॉपी किया था।